Hello students, this is Tanusri. So today we will start exercise number 28 from multiplication and division of decimals. So let's start. Question number one, देखो मल्टीप्लाई करनी है, ठीक है। तो फर्स्ट देखो 0.2 point two इंटू फोर, तो 0.2 और नीचे हम 4 ऐसे लिखेंगे, ठीक है। अभी मल्टीप्लाई करनी है तो देखो फर्स्ट हम पॉइंट छोड़ के मल्टीप्लाई करेंगे, तो जैसे हम मल्टीप्लाई करते थे वैसे ही सेम होगा, ठीक है। तो वैसे ही हम करेंगे। देखो फोर इंटू टू हो जाएगा एट, अभी देखो फोर इंटू ज़ीरो हो जाएगा ज़ीरो, ठीक है। अभी हम पॉइंट देंगे, तो देखो यहाँ पे राइट साइड से हम देखेंगे एक डिजिट के पहले पॉइंट है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एक डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। राइट साइड से हम देखेंगे तो आंसर होगा ज़ीरो पॉइंट एट। अभी नेक्स्ट देखो ज़ीरो पॉइंट नाइन और एट, ठीक है। अभी मल्टीप्लाई होगा, देखो एट इंटू नाइन हो जाएगा सेवेंटी टू, तो टू हो जाएगा और सेवन कैरी होगा। अभी देखो eight into zero zero, zero plus seven seven हो जाएगा, ठीक है। अभी हम पॉइंट देंगे, तो देखो राइट साइड से एक डिजिट के पहले पॉइंट है, तो यहाँ पे देखो राइट साइड से एक डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा, तो आंसर होगा सेवन पॉइंट टू। नेक्स्ट देखो ज़ीरो पॉइंट फोर और नीचे ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। अभी हम मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो टू इंटू फोर हो जाएगा एट, टू इंटू ज़ीरो हो जाएगा ज़ीरो। अभी नीचे देखो वन इंटू फोर हो जाएगा फोर, वन इंटू ज़ीरो हो जाएगा ज़ीरो, ठीक है। अभी ऐड करेंगे एट हो जाएगा, फोर प्लस ज़ीरो फोर और ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। अभी देखो एक डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एक डिजिट के पहले राइट साइड से, तो एट के पहले पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर होगा, देखो आंसर होगा फोर पॉइंट एट, ठीक है। ये ज़ीरो देने की ज़रूरत नहीं है। अभी देखो नेक्स्ट नाइन पॉइंट वन और इलेवन, ठीक है। अभी देखो one into one one, one into nine nine, अभी नीचे वन इंटू वन वन हो जाएगा, वन इंटू नाइन नाइन हो जाएगा। अभी ऐड करेंगे one, nine plus one ten, zero one carry हो जाएगा, नाइन प्लस वन टेन, ठीक है। अभी देखो राइट साइड से एक डिजिट के पहले पॉइंट है, तो यहाँ पे राइट साइड से एक डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा हंड्रेड पॉइंट वन, ठीक है।
नेक्स्ट 12.4 और 13। अभी देखो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, टू और वन कैरी हो जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस वन सेवन, थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है। अभी नीचे वन फोर ज़ा फोर, वन टू ज़ा टू, वन वन ज़ा वन, अभी टू हो जाएगा। अभी फोर प्लस सेवन हो जाएगा इलेवन, वन और वन कैरी हो जाएगा, two plus three five plus one six और वन हो जाएगा, ठीक है। अभी देखो राइट साइड से एक डिजिट के पहले पॉइंट है, तो यहाँ पे एक डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। आंसर होगा 161.2। अभी नेक्स्ट देखो 13.5 और 17, ठीक है। अभी मल्टीप्लाई हो जाएगा। अभी देखो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, फाइव और थ्री कैरी हो जाएगा, सेवन थ्री ज़ा twenty one, twenty two, twenty three, twenty four हो जाएगा, फोर और टू कैरी हो जाएगा। अभी सेवन वन ज़ा सेवन प्लस टू नाइन, ठीक है। अभी देखो फाइव वन ज़ा फाइव, वन थ्री ज़ा थ्री, वन वन ज़ा वन, अभी ऐड हो जाएगा फाइव। अभी फाइव प्लस फोर हो जाएगा सिक्स सेवन एट नाइन, अभी नाइन प्लस थ्री हो जाएगा ट्वेल्व, टू वन कैरी हो जाएगा, वन प्लस वन टू, ठीक है। अभी देखो राइट साइड से एक डिजिट के पहले पॉइंट है, तो एक डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा। आंसर होगा 229.5। नेक्स्ट 0.12 और नीचे हो जाएगा 62, ठीक है। अभी देखो टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, टू ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, ठीक है। अभी सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, टू वन कैरी हो जाएगा, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स प्लस वन सेवन हो जाएगा, सिक्स ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। अभी four, two plus two four, seven zero, अभी देखो वन टू, ठीक है। राइट साइड से टू डिजिट के पहले पॉइंट है, तो देखो राइट साइड से टू डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा 7.44, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखो 4.32 और 51, ठीक है। अभी वन टू ज़ा टू, वन थ्री ज़ा थ्री, वन फोर ज़ा फोर, फाइव टू ज़ा टेन, ज़ीरो वन कैरी हो जाएगा, फाइव थ्री ज़ा fifteen plus one sixteen, six one carry हो जाएगा, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी प्लस वन ट्वेंटी वन। अभी two three six plus four ten, zero one carry हो जाएगा, वन प्लस वन टू और टू, ठीक है। अभी देखो वन टू, तो दो डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा 220.32।
नेक्स्ट 9.87 और नीचे 47, ठीक है। अभी देखो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, नाइन और फोर कैरी हो जाएगा। अभी सेवन एट ज़ा fifty six, fifty seven, fifty eight, fifty nine, sixty, zero और सिक्स कैरी हो जाएगा। अभी सेवन नाइन ज़ा sixty three, sixty four, sixty five, sixty six, sixty seven, sixty eight, sixty nine. अभी नीचे फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, एट और टू कैरी हो जाएगा, फोर एट ज़ा thirty two plus two thirty four, four three carry हो जाएगा, फोर नाइन ज़ा thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine. अभी nine eight, four plus nine thirteen, three one carry हो जाएगा, nine plus six fifteen plus one sixteen, six one carry हो जाएगा, थ्री प्लस वन फोर। अभी दो डिजिट के पहले पॉइंट है तो दो डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर होगा four hundred sixty three point eight nine. अभी नेक्स्ट देखो two point zero zero seven और नीचे थर्टी सिक्स। अभी मल्टीप्लाई हो जाएगा, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, टू फोर कैरी हो जाएगा। अभी six zero zero plus four four हो जाएगा, सिक्स जीरो जीरो, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। अभी थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, वन टू कैरी हो जाएगा, three zero zero plus two two, three zero zero, three to ज़ा सिक्स। अभी ऐड हो जाएगा two, four plus one five, two two, six plus one seven. तो देखो राइट से थ्री डिजिट के पहले पॉइंट है, ठीक है, one two three, three digit के पहले पॉइंट है, तो राइट साइड से one two three, three digit के पहले पॉइंट हो जाएगा। तो आंसर होगा seventy two point two five two. Next three point one two five और नीचे एट्टी सिक्स। अभी देखो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, ज़ीरो थ्री कैरी हो जाएगा, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व प्लस थ्री, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, फाइव और वन कैरी हो जाएगा, सिक्स वन ज़ा सिक्स प्लस वन सेवन। अभी सिक्स थ्री ज़ा एटीन। अभी नीचे देखो एट फाइव ज़ा फोर्टी, ज़ीरो और फोर कैरी हो जाएगा। अभी एट टू ज़ा sixteen plus four, seventeen eighteen nineteen twenty, zero और टू कैरी हो जाएगा। अभी एट वन ज़ा एट प्लस टू टेन, ज़ीरो और वन कैरी हो जाएगा, ठीक है। अभी एट थ्री ज़ा twenty four plus one twenty five.
Zero five seven eight five plus one six और टू, ठीक है। तो देखो राइट साइड से थ्री डिजिट के पहले पॉइंट है तो यहाँ पे थ्री डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा two hundred sixty eight point seven five zero. तो हम ज़ीरो छोड़ के भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो two hundred sixty eight point seven five ये भी हम लिख सकते हैं। तो नेक्स्ट देखो four point zero two eight और two hundred thirty four, four eight ज़ा थर्टी टू, टू थ्री कैरी हो जाएगा, फोर टू ज़ा eight plus three eleven, one one carry हो जाएगा, four zero zero plus one one, four four ज़ा सिक्सटीन। अभी थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर टू कैरी हो जाएगा। अभी थ्री टू ज़ा six plus two eight, three zero zero, three four ज़ा ट्वेल्व। अभी देखो नीचे टू एट ज़ा सिक्सटीन, सिक्स वन कैरी हो जाएगा, टू टू ज़ा four plus one five, two zero zero, two four ज़ा eight, two four plus one five, six plus eight fourteen plus one fifteen, five one carry हो जाएगा। अभी फाइव टू ज़ा ten plus one eleven, five plus six eleven plus one twelve, two one carry हो जाएगा, two plus one three plus one four, eight plus one nine. अभी थ्री डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर होगा nine hundred forty two point five five two. Question number two, fill in the blanks. तो देखो first two point three four into ten, अभी टेन से ही मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो फर्स्ट हम पॉइंट छोड़ के टू हंड्रेड थर्टी फोर जो है इसके साथ वन मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा टू हंड्रेड थर्टी फोर। अभी देखो एक ज़ीरो बचा है, ठीक है, तो लास्ट में एक ज़ीरो हो जाएगा। अभी देखो पॉइंट हम देंगे तो राइट साइड से दो डिजिट के पहले पॉइंट है तो यहाँ पे दो डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम ज़ीरो छोड़ के भी लिख सकते हैं ट्वेंटी थ्री पॉइंट फोर, ठीक है। अभी देखो और एक प्रोसेस से भी हम कर सकते हैं। तो देख लो two point three four into ten, ठीक है। फर्स्ट हम पॉइंट उठाएंगे तो देखो पॉइंट के लिए वन आएगा और लास्ट में दो डिजिट है तो दो ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो पॉइंट उठ जाएगा। अभी देखो ऊपर नीचे ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा। अभी हम पॉइंट देंगे, ठीक है। तो एक ज़ीरो है नीचे तो राइट साइड से एक डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा तो हो जाएगा देखो ट्वेंटी थ्री पॉइंट फोर, ठीक है। तो हम ऐसे भी कर सकते हैं और ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है। जो इजी लगेगा वो आप लोग करना। तो अभी नेक्स्ट देखो Eighty nine point zero one five into ten, ठीक है। तो फर्स्ट हम eighty nine zero one five ये जो है ये हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा eight nine zero one five, ठीक है। अभी एक ज़ीरो है लास्ट में, तो लास्ट में एक ज़ीरो हो जाएगा। अभी हम पॉइंट देंगे, देखो one two three, three digit के पहले पॉइंट है, तो यहाँ पे देखो one two three, three digit के पहले पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो ज़ीरो छोड़ के भी आप लोग लिख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट देखो one hundred thirty four point two into ten, तो पॉइंट छोड़ के इसके साथ वन मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा वन थ्री फोर टू। अभी देखो लास्ट में ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो देखो एक डिजिट के पहले पॉइंट है तो एक डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा। अभी देखो पॉइंट के बाद ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं होता है तो हम काट देंगे और पॉइंट उठा देंगे, ठीक है। तो हो जाएगा आंसर वन थ्री फोर टू, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखो four point three four into hundred, तो देखो हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई करनी है तो फर्स्ट हम पॉइंट छोड़ के फोर हंड्रेड थर्टी फोर से वन मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा फोर थ्री फोर। अभी देखो दो ज़ीरो है, ठीक है, तो दो ज़ीरो हो जाएगा लास्ट में। अभी हम पॉइंट देंगे तो लास्ट में राइट साइड से दो डिजिट के पहले पॉइंट है, तो यहाँ पे भी राइट साइड से दो डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो दो ज़ीरो ये कैंसिल हो जाएगा और पॉइंट हम उठा देंगे, ठीक है। तो हो जाएगा फोर हंड्रेड थर्टी फोर। अभी नेक्स्ट देखो one point three two five into hundred, तो हो जाएगा one three two five zero zero. अभी one two three, three digit के पहले पॉइंट होगा तो one two three, three digit के पहले पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो इसे हम लिख सकते हैं one hundred thirty two point five. अभी देखो नेक्स्ट eight point seven into hundred, तो हो जाएगा एट सेवन ज़ीरो ज़ीरो। अभी देखो एक डिजिट के पहले पॉइंट है तो एक डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो अभी ये कैंसिल हो जाएगा और पॉइंट उठ जाएगा, तो हो जाएगा answer eight hundred seventy. Question number three, write the products. तो प्रोडक्ट्स मीन्स मल्टीप्लाई करनी है, ठीक है। तो फर्स्ट देखो one point six seven eight nine five into thousand, तो फर्स्ट हम पॉइंट छोड़ के इसके साथ वन मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा one six seven eight nine five, ठीक है। अभी देखो थ्री ज़ीरो है, ठीक है, तो लास्ट में थ्री ज़ीरो हो जाएगा। अभी हम पॉइंट देंगे तो देखो यहाँ पे one two three four five, five digit के पहले पॉइंट है, तो यहाँ पे देखो one two three four five, five digit के पहले पॉइंट हो जाएगा। अभी पॉइंट के बाद ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं होता है तो हम काट देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आंसर हो जाएगा one thousand six hundred seventy eight point nine five. अभी नेक्स्ट देखो Seven six two five eight three, अभी फोर ज़ीरो है तो फोर ज़ीरो हो जाएगा। अभी देखो point one two three four, four digit के पहले है तो यहाँ पे one two three four, four digit के पहले पॉइंट होगा। तो अभी पॉइंट के बाद ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं होता है तो हम काट देंगे और पॉइंट उठ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा seven six two five eight three. अभी नेक्स्ट देखो one two five one two three four five zero हो जाएगा, one two three four five zero. अभी one two three, three digit के पहले पॉइंट होगा, ठीक है। यहाँ पे तो one two three, three digit के पहले पॉइंट हो जाएगा, तो पॉइंट के बाद ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा और पॉइंट उठ जाएगा, तो हो जाएगा one two five zero zero, ठीक है। अभी next one nine three five zero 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 हो जाएगा। अभी वन टू, टू डिजिट के पहले पॉइंट है तो टू डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा। अभी ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, पॉइंट उठ जाएगा, तो हो जाएगा one nine three five zero zero. अभी नेक्स्ट देखो zero point zero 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 four five है तो फोर फाइव के पहले ज़ीरो है तो हम फर्स्ट इसके साथ वन मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो हो जाएगा फोर फाइव, अभी one two three four five zero है तो one two three four five zero. अभी देखो one two three four five, five digit के पहले पॉइंट है तो one two three four five, five digit के पहले पॉइंट होगा, तो पॉइंट के बाद ये कैंसिल हो जाएगा और पॉइंट उठ जाएगा, तो आंसर होगा फोर्टी फाइव। अभी नेक्स्ट देखो two zero zero one two zero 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 zero, one two three, three digit के पहले पॉइंट हो जाएगा, तो वन टू थ्री, ठीक है, थ्री डिजिट के पहले पॉइंट हो जाएगा। अभी ये कैंसिल हो जाएगा, पॉइंट उठ जाएगा, तो हो जाएगा two zero zero one two zero.
तो ये था exercise 28। नेक्स्ट video में हम exercise 29 स्टार्ट करेंगे।